दोस्तों आपने वीडियो देखा था मेरा जो बलीनों में मैंने फ्लैट बेट बनाया था और आज मेरे एक फ्रेंड है जिनकी है एक्सल 6 तो हमने ट्राइ किया है कि वह फ्लैट बेट जो है एक्सल 6 में कैसे फिट होगा तो मैं वह भी आपको दिखा रहा हूं तो अभी पूरी डाउन नहीं हो सकती है यहां पर यह मैक्सिमम इतना ही एंगल हो सकती है वाली सीट और पिक्टर से मैं दिखाता हूँ तो यह देखिए इसमें भी अगर आपको अपनी कमर सीधी करके आप पैर फैल आके अपना आराम से तसली से बैठना चाहें लॉंग ट्रिक्यों पर जाना चाहें तो इसमें आपको बैट के दिखाता हूं तो इसमें आपको बैट के दिखा रहा हूं मेरी जो मेरी जो यहां पर आपको सपोर्ट मिली अच्छी आराम से यहां पर बैट किये और फीछे अपनी कमर लगा के एक मेरे छोटा सा पीलो ले लिया है गाड़ी में पहले ही था तो अराम से रखिए और आप अराम से लंबी पिट पर जा सकते हो अपना लैपटोप मॉबाइल जो भी आप यूज करना चाहो ऐसे यूज कर सकते हैं तो देखिए एंगल आप देच सकते हो अराम से इस एंगल में बैठा हूँ पैर पहला के तो लेटना तो पॉसिबल नहीं है पूरा क्योंकि पूरी फोल्ड नहीं हो पा रही है इसमें भी बड़ा कमफोर्टेबली आप बड़े ल बड़े लेगी बाद आपको यहां से प्रेशन नहीं देना है तो यहां पर लोट दीजिए और अराम से रेखिए तो इसमें पीछे दो लोग आराम से लेट सकते हैं और यहां पर देखिए कुछ लगे जब आराम से इसमें बड़े-बड़े बैक्स यहां पर रख सकते हो यहां पर द्राइवर सीट को हमने कुछ नहीं टच किया तो ड्राइवर अपनी हिसाब से अपनी कमफर्ट के साब से गाड़ी चला सकता है और साइड में बंदा आराम से तसली से बैठेगा इस गाड़ी में तो यहां वाला बड़ा बैक जो है मैंने पीछे शिफ्ट कर दि यहां पर एक AC है तो यहां आपको फुल अपने रूम वाला मजा आने वाला है यह चंजिस दिखाने आपको जरूरी थे तो मैंने बाद में क्लिप बनाई है और उसको यहां पे इंसर्ट किया है तो दोस्तों कैसा लगा आपको यह वीडियो मेरे को जरूर बताईएगा और इसके बाद में इस फ्लेट बैट अभी तो यह मैंने इनको दे दी अपने फ्रेंड को एक और फ्लेट बैट ट्राई करूंगा जो कि इसका नेक्स वर्जन होगा अभी फिलाल में कह सकते हूं यह अलफा था तो इसका नेक्स वर्जन आ रहा है तो वो भी आप वाच जरूर कीजेगा वीडियो तो थैंक्स वर वाचिंग और जरूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है और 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 के साथ शेयर भी कीजिए तो थैंक्स